हेलो फ्रेंट्स मैं हूं अंसल सेंग और आप देख रहे हैं अपना फेवरेट यूट्यूब चैनल आउचली विज्ञान की ओद दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग हैना स्टेडी करने वाले हैं मांटेंज के बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि जो मांटेंस है वे अखर क्या है तो बिनाक्षितेरी किये हम लोग हैना अपना आज का जो वीडियो है उसको शुरू करते है तो सबसे पहले यह जाल लेते हैं कि जो मांटेंस है वे अखर क्या है तो जो मांटेंस है वे हैना लार्ज लेंड फॉर्म्स है अब आप लोग सोच रही होगे कि यह land forms क्या होते हैं तो देखिए हमारी प्रत्वी का जो सर्फेस है वे हर जगे एक जैसा नहीं है हमारी प्रत्वी का जो सर्फेस है वे जमीन से और पानी से ढखा हुआ है हमारी जो प्रत्वी है वो 29% जमीन से ढखी हुई है और 71% हमारी प्रत्वी पानी स से ठकी हुई है हाला कि जो यह जमीन है वे भी हर जगे एक जैसी नहीं है कुछ जगों पर तो mountains है तो कुछ जगों पर नदियां है जो यह तरह तरह के features है जो कि हमारे प्रत्वी पर बने हुए है इन्हीं को हम लोग है ना landforms कहते हैं कुछ मेंदर landforms है जो कि हमारे प्रत्वी पर पाई जाते हैं उनकी नाम है mountains, plains, platues, rivers और desert दोस्तों अब हम लोग दबार अपने topic पर आ जाते हैं तो mountains है वे आना large landforms है mountains को हिंदी में परवत कहते हैं आपको यह बात जानकर काफी दाता हैरानी होगी पर यह बात सच है कि हमारे जो प्रतिवी है उसकी 20 प्रतिशत जमीन तो mountain से सही मिलकर बनी हुई है अब हम लोग study करने वाले है mountain range के बारे में अब मैं आको बता देता हूं कि जो mountain range है व्याकर क्या है तो ऐसे mountains जो की एक series या एक चैन में बनी हुए होती है उसको हम लोग कहना mountain range कहते हैं आप मैं आपको एक डियागराम की मदद से भी समझा देता हूं तो देखिए दोस्तों जैसे कि यह यहां पर बहुत सारे mountains और एक line से बने हुए है और इसी को हम लोग कहते है mountain range mountain range यहां पर इसी को आना mountain range कहते है mountains के shape और mountains के height से mountain के age की बारे में पता चल सकता है जो young mountains होते है उनकी जो peak होती है उनकी जो चोटी होती है वो काफी ज्यादा pointed होती है जब कि जो old mountains होते है उनकी जो peak होती है वो काफी ज्यादा rounded होती है अब जाल लेती है कि जो hills है वे आखर क्या है तो जो ऐसे mountains जिनकी ज्यादा height नहीं होती है उनको hills कहते है hills को हिंदी में पारियां कहते है दोस्तों अब हम लोग ये कैसे जानेगे कि जो ये mountain है ये new mountain है कि old mountain है तो उसका भी एक तरीका है जो new mountains होते है उनकी जो peak होती है वो काफी जादा pointed होती है जबकि जो old mountains होते है उनकी जो peak होती है वो काफी जादा rounded होती है अब मैं आपको इस डियाग्राम की मदद से भी समधा देता हूँ, तो देखिए दोस्तों, यह है हमारा नियू माउंटेन, क्योंकि दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, कि इसकी जो पीक है, यहाँ पर इसकी जो पीक है, वो काफी जादा पॉइंटेड है, पॉइंटेड पीक, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि इसकी जो चोटी है, यह काफी जादा पॉइंटेड है, इसलिए यह है हमारा नियू माउंटेन, जबकि अब मैं बता देता हूँ, कि जो ओल्ड माउंटेन होते हैं, वे आखर क्या होते हैं, तो देखिए दोस् माउंटेन, क्योंकि आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि इसकी जो पीक है, इसकी जो चोटी है, यह काफी जादा राउंडेड है, राउंडेड पीक, आप यहाँ पर देख सकते हैं, कि इसकी जो चोटी है, इसकी जो पीक है, वो काफी जादा राउंडेड है, काफी जादा इसलिए यह है हमारा old mountain एक समय में इस mountain की भी पीक इसी के तरह pointed हुआ करती थी लेकिन समय के साथ-साथ इसकी जो पीक है इसकी जो चोटी है वो काफी जादा rounded हो गई आप आपर देखी भी सकते हैं कि यह हमारा new mountain और यह हमारा old mountain कोई भी mountain हो अगर उसकी पीक राउंडेड हो तो समझ जाएए कि यह एक old mountain है और अगर उसकी पीक पॉइंटेड हो ऐसे पॉइंटेड हो तो समझ जाएए कि यह है हमारा new mountain जो हिमाल्यय है एल्पस है इनकी जो पीक है वो काफी जादा पॉइंटेड है इसलिए यह है हमारे new mountains जबकि जो अरावली hills है अपलेचियन mountains है इनकी जो पीक है वो काफी जादा competitions जो आप लोग सोच सकते होगे कि जो old मंटेन सो वो कोतने साल पॉरानी होगे यह new mountains है लेकिन आज्से करोड़़ साल पुराने हैं जो एंडिस मांटेन है और रोकी मांटेन्स है यह ना कुछ परवर्ल मांटेन रेंडिस की अग्जम्पल से अब आप लोग सोच रहे होगे कि जो मांटेन्स है वो इतने ज़्यादा जरूरी क्यों है जो मांटेन्स है अकर उसका इंपोर्टेंस क्या है तो द सब्सक्राइब करते हैं मतलब कि अच्छी लगी हो चैनल को सब्सक्राइब कर दिए और मैं उभीद करता हूं कि आप इन सबी चीज़ों के बारे में समझके होगे कि मांटेन्स क्या है मांटेन्स क्या है तो अगले वीडियों में एक मज़िदार पप्रिक की साथ अब तक लिए दोस्तो बाई बाई और थैंक यू